हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूध आपका स्वागत है एक बार फिर से बिग बॉस के अड़े में आज मेरे साथ है प्रशांत यास्मिन और दर्शिका बिग बॉस 13 में जब से वाइल कांट कर्टेस्टिंस की एंट्री हुई है तब इसे खूब सारा धमाल दे सबसे ही अच्छा लगा कि कि स्कार्टिंग से मेरे को रश्मी और सिधात को साथ में देखना था और वो देखने को भी मिला जस तरीके कि उनकी बिग बॉस ने एक टास दिया था बेसिकली उन्हें अपना जो शो आता था दिल से दिल तक हिट शो उसी को रिक्रियेट करना तो कुछ एक वीडियो बनानी थी जिसकी डारेक्टर शेहनाज बनी थी रश्मी और सिधात वाले पार्ट की तो उन्होंने इतना अच्छा डारेक्शन भी किया और एक्टिंग मतलब एक्टिंग तो मैं क्या ही कहूं ऐसा लग रहा था मतलब रियल में ही हो जो उनकी बीच उस विशाल को देखकर काफी फणी लगा नहीं तो पार्ट अच्छी से डारेक्ट बन डारेक्शन कर पाए और वहीं दूसीरा वह उन दोनों के बीच की कोई केमिस्ट्री देखने को यह नि मिले अगर इसकी से पार्ट और माहिरा होते तो शायद जादा अच्छे से देख चाब रही है चे लोग नमिनेशन तास्क हुआ कर आज की हमाली पूरा मुद्दा भी यही रहेगा नॉमिनेशन टास्क के बारे में हम बात करने वाले हमने देखा कि कल 6 कंटे से नॉमिनेट हुए हैं माहिरा शर्मा को हिमांशी खुराना आज को किसी को भी नॉमिनेट कर स की मतलब तुम्मी क्या लगते है इस बार घर से कौन खे गар हुआ मुझे अंबल घर को ऐसे मतलब वहसे सबस्टना चाहिए उन्हें कि मतलब उनका ऐसा कुछ दिखनी रहा और दूसरा मतलब आरति का ङआरति भी हैं म yönसी में मृट ऑन टोनों को होना चाहिए कि तुम में ऊ फिर वो मतलब हिमानशी और सिफाली के साथ बैठने लग गई अब उनका एक वो गुरूप बन गया है वो सिधार से मतलब एक्सपेक्ट करती हैं कि वो चीजे बोलें उनके लिए स्टैंड लें सारी चीजे करें लेकिन जब दोस्ती ही नहीं है और मतलब जो वो चाती हैं सामने बाला भी वैसे ही करें मेरें तो मुझे नहीं लगता कि यहां पर इस चीज के ज़रूरत है और वो कहीं न कहीं सच में कनफ्यूज है कि भो उनने करना का हैं वो इंडिविजव कहलना चाहती है पर खेलनी पारी है बिल्कुल मैं यहां पर यह कहना चाहूंगे कि उन्हां उन्होंने कहा है कि इंडिवीच्वल खेल रही हूं लेकिन गूम पिर के वह आ जाती है सिद्धा शुकला के पास ही और मतलब उनका गेम वहीं से शुरू होता है वहीं पर खतम हो जाता है ऐसा दिखता है मुझे लगता है आरती घर से बेघर होनी चाहिए क्योंकि आरती जैसे साब से गेम खेल रहे हैं वह काफी कंफ्यूजिंग जा रही है और स्टार्टिंग से मैं मुझे वह कोई खास गेम खेलती नजर नहीं आई है इवन महीरा उनसे फार बैटर है थोड़ी सी तो मेरे साब से आरती बेघर होनी तो इस बार छे कंटेस्टिंग जो नॉमिनेट हुए कौन आगे है और कौन पीछे देकि वोटिंग ट्रेंड के हिसाब से अगर अभी इन च्छव में कोई सबसे आगे है तो वो हैं शहनास ग डेंजर जोन में देखा जाए तो वो आरती पारस माहिरा हैं तो इन तीनों में खत्राइक की घंटी इन तीनों को लेकर के है तो वही जैसे कि हम लोग भी कह रहें कि आरती जा सकती है वहीं वोटिंग ट्रेंड के साब से भी आरती को कहीं ना कहीं वोट्स कम मिल रही है आर आरती को पसंद नहीं आती और फिर बाद में काफी बवाल होता है आरती कुछ रोती है उने पैनिक अटेक आजाते हैं फिर वो सिधात के पास जाती हैं तो उस पूरे मामले में तुम्हारे का क्या है यहां पर मैं यह कहना चाहूंगी कि आरती कहीं ना कहीं expect कर ली थी सिधात से कि वो उनके लिए कुछ स्टैंड ले क्योंकि यहां परबात हो रही थी आरती और पारस के बीच में यह दोनों ही सेम लेवल पर बात करें जैसे कि सिधाश उकला ने कहा कि आपने क्यों नहीं स्टैंड लिया मेरा वह काफी जादा उन्हें रोते भी देखा गया उन्हें एक्स्पेक किया था फिर दूसरी तरफ सिधाथ भी कहीं गलत नहीं थे वो क्यों बोलेंगे क्योंकि सेम लेवल पर ही दोनों जब जगडा कर रहें कोई ऐसी बात नहीं हुई है दोनों आपस में बात कर रहे हैं तो यहां पर सिधाथ का बोलना कोई बनता नहीं था तो कि तुम अपने लिए स्टैंड ले रही थी उस वक्त पारश चाबड़ा तुम बराबर में लड़ रहे थे जैसे यासमी ने बताया लेकिन क्या लगता है से सिधार शुक्ला को बोलना कि तुम्हार तुमने स्टैंड क्यों ने लिया वो सही है या नहीं जैसा लगता है कि जगड़ा इनका हो गया तो आसिम से भी नोने कुछ दिन बात करनी छोड़ दी सैनास से भी छोड़ दी लेकिन सिधार्त के साथ हमेशा से खड़ी रही है और मुझे ऐसा लगता है कि जब आसिम की और इनकी लड़ाई भी सिधार्त की लड़ाई हुई थी तो वह आसिम के पास शली गई थी क्योंकि वह मतलब सिधार्त को कहीं नहीं छोड़ सकती अकेले और वह कहीं नगई वह चिड़ती है अगर उनके कोई क्लोज आता है तो और मुझे ऐसा लगता है कि इस टाइम मतलब वह सिधार्त अपनी जगह सही थे वह स्टैंड नहीं लिया उन्होंने क क्योंकि बरावर की लड़ाई चल रही थी वह बीच में कूटके अपना ही नुकसान करते क्योंकि अभी उनकी पारस से और महरा से बहुत अच्छी बॉर्णिंग हो गई है तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद उसकी जगह पे अगर सहनास होती तो सिधार्त खड़े होते और मुझे अबू से खड़े होते हैं कर दोस्य पर बहुत गंदे चीजे बोल रहे हैं से इवांजी को उनकी बॉड़ी शेमिंग जो की और उसके बाद से उनको शिफाली को बोलना कि शादी शुदा है और लड़कों के साथ बैठ रही है, सोरी है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा इसी तरह से उनके मतलब अंडर कार्मेंट्स के बारे में आरती को बोला और सरेयाम तो वो बहुत गंदा था और जिस शीच को लेकर उनके जितनी भड़ास थी आरती ने बराबर की लड़ाई की और मुझे नहीं लगता था कि यहां पर कोई कम था दोनों में से प्रिशान क्या लगता है सिधार्त और उतने कौन से कहीं और सिधार्त को भलती बहुत साइड को बहुत ले लीनी चाहिए थी क्योंकि आरती वो इस देखा गılan ही वह कहीं पर भी जाएं और सिधार्त के साथ रहती रhती है उन्होंने कल भी बोला कि ुनके लिए सौफ्ट कॉर्न है अगर वो इतना जादा अपने आगे से करी हैं तो कहीं न कहीं थोड़ा बहुत सिद्धात को भी उन्हें पेबैक देना चाहिए था अगर लड़ाई वैसे वो कितनी बार उन्होंने से आरती के लिए क्या है भरी अब चीजें मिसंडेस्टेंडिंग हो गई है थोड़ी लड़ाई हो गई हैं तो उन्होंने कुछ भी नहीं बोला चाहिए बात बराबरी की ही सही येकिन कहीं न कहीं अगर दोस्त है तो सामने व लगों से बात करें तो वहां सिधात को यह चीज नहीं कहनी चाहिए थी कि तुम उन लोगों से भी बात कर रहे हो और लोगों से लेकिन अगर लड़ाई भी हुई है तो कहीं ना कहीं वो तुमाली हमेशा से खड़ी रही है हमेशा इवन अब भी बोली उसने कल हमांग्शी को भी चीज बोली कि मैं अपनी लोयल्टी रखोंगी और मैं एंट तक बहुत। जब तक भी रहता है कि सद्धार शुकला ने एक catastrophe कहीं ति कि अगर कुछ ज़्यादा बढ़ा होताक insightful प्राइं आती लेकिन यहाँ पर नॉर्मल सी एक लड़ाई थी जो आप यह दोनों ही सेम लेवल पर बात करते वे दिख रहे थे तो इसो मेरा बोलना नहीं बनता था तो यह बात एटलिस उनों ने कही कि बहुत अगर कुछ जादा होता तो पर दिखाने के लिए तो उस टाइम पर सिधार्ट को एक दोस्ती दिखानी चाहिए थी वह बहुत जादा रो रही थी उस टाइम पर और मुझे ऐसा लगता है कि कुछ नहीं अगर उनके बात करने से थोड़ी सी बात करने से वह ठीक हो सकती थी तो उन्हें साथ देना थोड़ा हग कर लेते या सहला देते कि हाँ चलो सौरी करो कोई भी सौरी के चलो ठीक है कोई नहीं अगली बार से कुछ भी थोड़ा बदब कर दे तो शायद वो चीज अच्छी लगती वो तो उल्टा ही एटिट्यूट में चले गए तो वो चीज थोड़ी सी अजीब लगता है कि सामने वाला थोड़ा भी तुमारे लिए कोशिश करे तो उस चीज में कोई जगतमाता वाली बात नहीं है यहाँ पर सिद्धा तो नहीं कुछ किया ही और अगर वो रहती तो थोड़ा उनको चुब भी करा देते कि चलो छोड़ मत्रू योग करते तो सही रहता यासमिन अगर बात करे पारस चाबडा की जैसे उन्होंने कमेंट्स कर रहे हैं वो आजकल जैसे दर्शिका ने बोला तो कहीं ना कहीं अब उनको अपने वर्ट के साथ के साथ केरफुल रहना चाहिए क्योंकि सिद्धा डे जैसे करते थे वो भी लड़कियों को लेकर काफ कि मेरा टेस्ट ऐसा है इने से तो मैंने तुम्हें बहन बनाया है तो इस तरह से लड़कियों से नहीं बात करनी चाहिए उन्हें कैफुल तो रहना चाहिए साथ ही ये सिफ हमी नहीं कह रहे है वे उनके जो ग्रूप की मेंबर रश्मी जो है उन्होंने भी कहा पारे तो उ रहना चाहिए लिमिट में क्योंकि कही ना कही लड़के ही जादा बदनाम होते है उस चीज को लेकर के लेकिन अगर किसी को बार बार ना मर्द और उल्टी सीजी अगर लड़के को भी इस तरीके से चीज कही जाए तो तब वहाँ पर लड़कें क्यों नहीं लेती है मुझ सब्सक्राइब काई लीःस को छिद calmly रखना चाहिए लेकिन लड़कियों को भी यह नहीं को देना चाहिए और यह बाद पार Oui ऊड़ी सिंटने है उन्हें श्टाप कर देना चाहिए क्योंकि वह नदा फिर जो लोग को करते हो उनहीं की से तोो आपकॉमिंग में एक लेक्टर क्लास्रूम दिखाया जाया जाएगा जहां पर युसारे स्टुडेंट्स रहेंगे घरवाले जो स्टूडेंस रहेंगे और शेहनास जो है वहाँ पर अलेक्टरर का रोल प्ले करने वाली है लेकिन इसी के साथ हसी मजा के साथ यह भी कि आसिम और शेहनास के बीच में काफी साथा लडाई होगी इन दोनों के बीच में ही नहीं इवन शेफाली भी वहां से क्लास्रोम से उठकर चली जाती है तो मतलब मतलब इतने एंटर्टेन्मेंट के साथ साथ बवाल भी होने वाला यह वेल गाइस आज के लिए बस इतना ही हम आपके लिए बिग बॉस काट डाल आते रहेंगे आप हमें कमेंट करके यह ज़रूर बताएं कि इस बार आप किसे चाते घर से भेगर हो इस बार नॉमिनेट चो हुए कर टेस्टिंट वो है मायरा पारस आती शेहनास शेफाली और हिं हुए कर ले आपारस आते बिहरेंगे बुटता है मायरा आते प्रेफ़ कर दो झाहिए घर कॉए बटाएं कर दो हुए को आपके लिए कि समयर आते हुएग जिए यह ज़ग़न है।